नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों WhatsApp में किसी के पास अगर पर्सनली मैसेज भेजना हो तो एक दो पाँच दस मैसेज तो हम कुछ टाइम में भेज देते हैं, लेकिन एक साथ अगर सौ लोगों के पास मैसेज करना हो, वो भी पर्सनली मैसेज करना हो, तो हमको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो हम आज आपके लिए ये ट्रिक लेकर आए हैं कि आप एक क्लिक में सौ लोगों के पास मैसेज बहुत आसानी से भेज सकते हैं, वो भी दोस्तों पर्सनली मैसेज। आपको Group बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक नया ट्रिक हम आपको सिखाएंगे जिससे आप एक साथ सौ लोगों के पास पर्सनली मैसेज भेज सकते हैं। जैसे हमको अगर पर्सनली मैसेज भेजना हो, जैसे कोई भी इमेज हम अगर भेजते हैं, चलिए ये वाला इमेज, तो हम इस तरह अगर सेलेक्ट कर कर के एक एक नंबर को सेलेक्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम भी लगेगा और सौ नंबर सेलेक्ट करने में हमको हालत भी खराब हो जाएगा। तो इस तरह तो हम सेलेक्ट कर कर के सौ नंबर अगर दो सौ नंबर के पास अगर मैसेज करना हो तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। लेकिन कुछ यूनिक ट्रिक हम आज आपको बताएंगे जिससे आप सौ या दो सौ लोगों के पास एक क्लिक में आप मैसेज पर्सनली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको WhatsApp ओपन कर लेना है। WhatsApp जैसे ओपन कीजिएगा, जैसे मान लीजिए कि अभी मेरे WhatsApp में बहुत कम नंबर है, लेकिन हो सकता है आपके मोबाइल में WhatsApp में 200 या 400 या 500 नंबर होगा। अगर उन सभी के पास अगर पर्सनली मैसेज करना हो तो करते करते तो आपका हालत ख़राब हो जाएगा। तो उसी को हम एक नया ट्रिक आज आपको लिए लेकर आए हैं कि आप एक क्लिक में 200 के पास या 500 के पास कैसे मैसेज सेंड कर सकते हैं। कुछ भी फोटो सेंड करना हो, इमेज सेंड करना हो या कोई टेक्स्ट मैसेज सेंड करना हो। दोस्तों जैसे अपना WhatsApp को ओपन कीजिएगा, सबसे ऊपर साइड कॉर्नर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा थ्री डॉट का, उस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको ऊपर से दो नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा न्यू ब्रॉडकास्ट। सबसे ऊपर है न्यू Group, तो Group आपको बनाना नहीं है और हमको तो भेजना है पर्सनली मैसेज। तो दोस्तों हम पर्सनली मैसेज भेजने के लिए न्यू ब्रॉडकास्ट बनाएंगे। उसके बाद न्यू ब्रॉडकास्ट पर हम क्लिक करेंगे। अगर आपके फ़ोन में जितना नंबर होगा, सौ नंबर होगा या दो सौ नंबर होगा, तो यहाँ पे सभी नंबर शो कर देगा। तो सभी नंबर शो कर देगा तो सभी नंबर को इस तरह एक एक करके आपको एक ही बार में सभी नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। जितना नंबर सेलेक्ट करना हो, 200 नंबर, 400 नंबर, अगर किसी का नंबर पे नहीं भेजना है तो उसको अनटिक भी रहने दीजिएगा और जिसके पास भेजना हो उसको टिक भी कर दीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको सही का निशान मिलेगा, इस पे टिक लगा देंगे। उसके बाद ये आपका ब्रॉडकास्ट बनकर तैयार हो गया। अभी यहाँ पे हम तीन नंबर सेलेक्ट किए हुए हैं तो तीन रिसेप्ट लिखा हुआ आपको मिल जा रहा है।
तो इसको बैक करेंगे, बैक करेंगे तो सबसे ऊपर यहाँ देख सकते हैं ग्रुप की तरह बन गया। तो इस पे आपको एक अलाउंस का लोगो मिलेगा। इसका लोगो आप चेंज नहीं कर सकते हैं, हो सकता है नया अपडेट जब आए तो इसका लोगो आप चेंज कर भी सकते हैं। तो इस पे हम क्लिक करेंगे, अगर कोई नाम देना चाहते हैं तो इसी पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ब्रॉडकास्ट लिस्ट इन्फो पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं अनटाइटल लिस्ट लिखा हुआ है। माने इस जो हम ब्रॉडकास्ट बनाए हुए इस ब्रॉडकास्ट का कोई भी टाइटल नहीं है, कोई भी नाम नहीं है। तो हम यहाँ पर थ्री डॉट पर फिर से क्लिक करेंगे और चेंज ब्रॉडकास्ट लिस्ट नेम, जो भी नाम देना चाहते हैं यहाँ से हम नाम वो दे देंगे। तो चलिए यहाँ पे हम डबल एम लिख दिए, उसके बाद ओके कर दिए। अब ये ब्रॉडकास्ट का डबल एम एम के नाम से हो गया। अब यहाँ पे हम कुछ भी लिखेंगे, कुछ भी लिखेंगे तो दो सौ छप्पन आदमी के पास एक ही बार में मैसेज चल जाएगा, वो भी पर्सनली मैसेज जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।